Hello friends, investforever में आपका एक बार फिर से स्वागत है और हम बात करने वाले हैं आज एक आईपीओ से रिलेटेड। देखिए 4 तारीख को 4 आईपीओ आ रहे हैं, एक से रिलेटेड हमने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, उससे रिलेटेड और बातें करेंगे। तो आज 2 तारीख है और आज के दिन एक वीडियो यहाँ पर आईपीओ से रिलेटेड है जो कि है exxaro tiles ipo से रिलेटेड। उसकी date, gmp, ग्रे मार्केट प्राइम क्या चल, प्रीमियम क्या चल रहा है और हमें उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, आ, किस वैल्यूएशन पे वो आपको आता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वो सब चीज़ के रिलेटेड हमें वीडियो बना रहे हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको नॉलेज मिल जाए। बाकी हमें Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Instagram पे हम आ गए हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। प्लेलिस्ट को गो थ्रू करिए तो अच्छे खासे यहाँ पर गेन। और हम बात करें आ, कल की वीडियो की, देखिए कल एक वीडियो बनाई थी चार्ट ऑफ द वीक, आज 75% के गेन के लिए मैंने बोला था, आज के दिन ही यहाँ पर 16% आप भागता हुआ दिखाई दिया। दो दिन पहले एक और वीडियो यहाँ पर बनाई थी, यहाँ पर यहाँ पर आईआरसीटीसी से रिलेटेड, वो भी आज 6% भागता हुआ दिखाई दिया। डेट फ्री पेनी स्टॉक इसे बताया, ये आज के दिन 6 से 7% भागता हुआ दिखाई दिया। तो इन स्टॉक्स को जाके देखिए, हमारी वीडियो को चेक करिए तो आपको पता चलेगी कि हम किस बेस पे स्टॉक को चुनते हैं। तो उस बेस पे आप भी स्टॉक को चुनेंगे ना किसी भी, तो आपको भी अच्छे खासे गेन मिलते हुए दिखाएंगे। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, देखते हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे। और हमारे इस वीडियो को और दूसरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। एक वीडियो आज की डेट में ऑलरेडी आ चुकी है, यहाँ पर जाके इसे देख लीजिए। स्विंग ट्रेड के लिए यहाँ पर ये शेयर आपको बताया है। तो हम बात कर रहे हैं एक्सारो टाइल्स लिमिटेड आईपीओ। इसका आईपीओ आ रहा है, जैसे कि नाम में ही लिखा हुआ है टाइल्स, तो किससे रिलेटेड काम करता हुआ नजर आता है? टाइल्स से रिलेटेड काम करता हुआ नजर आता है। टाइल्स की ऑलरेडी मार्केट में बहुत सारी कंपनी यहाँ पर लिस्टेड है, जिससे रिलेटेड भी हम इसी वीडियो में बात करेंगे, बट इस कंपनी से रिलेटेड कुछ चीजें जान लेते हैं। तो देखिए 2008 में यहाँ पर इनकॉर्पोरेट हुई थी and is engage of the manufacturing of and marketing activity of vitrified tiles, मतलब टाइल्स के से रिलेटेड जितने भी काम होते हैं, टाइल्स आपको पता ही है। देखिए जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, और मैं लास्ट टाइम हमने एक एक पर्टिकुलर टाइल्स से रिलेटेड वीडियो बनाई थी और बताया था आपको ये टाइल्स का स्टॉक है भागेगा, वो आज के दिन 5% भागता हुआ दिखाई दिया। बट स्टिल हम उसकी बात अब बाद में करेंगे। बट हम बात करें जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तो टाइल्स का जो कारोबार करने वाली जितनी भी कंपनी है उनका भी इंफ्रास्ट्रक्चर, उनका भी जो ये प्रोडक्ट्स है वे सेल होते हुए दिखाई देंगे, तो उनका भी उधर भी यहाँ पर ग्लो ग्रो ग्रोनेस आपको दिखाई देगी। तो उस चीज को आपको समझना होगा, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर भारत में ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, हर एक के लोगों को घर दिए देने की भी यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री जी कोशिश कर रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें अगर हम देखें तो यहाँ पर टाइल्स का बिजनेस काफ़ी यहाँ पर आगे के टाइम में बहुत ज़्यादा यहाँ पर ग्रोथ ग्रोइंग मैनर में हमें नजर आ रहा है। एज वेल एज हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखिए manufacturing डबल charge vitrified tiles यहाँ पर ये बनाते हैं, मतलब अलग अलग टाइल्स की ये बनाते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं glaze vitrified tiles made from the ceramic materials that is clay, quartz and uh, feldspar. Is uh, its product portfolio consist of, मतलब 1000 प्लस डिफरेंट डिजाइन की यहाँ पर इनके पास टाइल्स है इन 6 साइजेस, वो भी 6 साइज में है। Topaz series, galaxy series and high Gloss series are some of the well established product of the company, मतलब ये इनके अच्छे खासे प्रोडक्ट है। इसके अलावा हम बात करें जो इनका प्रोडक्ट्स है, जैसे कि मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर का पहले ही नाम ले लिया कि जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा तो ये टाइल्स यूज होंगी, चाहे ऑफिस में हो, चाहे कमर्शियल प्लेसेस पे हो, चाहे यहाँ पर बिजनेस प्लेसेस पे हो, या फिर आप अपने घर में ही क्यों ना हो। और घरों पे लोग ज्यादा पैसा स्पेंड करना पसंद करते हैं, अपने घर को और ज्यादा सजाना पसंद करते हैं, तो इसलिए टाइल्स का बिजनेस तो देखिए ग्रो करना ही है। इसके अलावा बात करें it supplies project to large infrastructure project, जैसे कि that is residential, education, commercial, hotel, hospital, hospitals, government, builders and developer, मतलब ये सभी जगह पर यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स यूज होने ही है। जैसे कि हम बात कर रहे हैं टाइल्स एक्सपोर्ट टाइल्स, मतलब ये यहाँ पर Poland, Bosnia, USA and others जगह पर यहाँ पर ये क्या करते हुए नजर आ रही है, ये अपने प्रोडक्ट यहाँ पर एक्सपोर्ट करते हुए नजर आ रहा है। मतलब ये कंपनी इंडिया में ही नहीं बाहर भी यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। और अगर बात करें tiles two state of the art manufacturing, मतलब इनकी जो दो मैन्युफैक्चरिंग प्लेसेस है, फैसिलिटी है, पेड्रा एंड तालोड यहाँ पर इनके है, with the install product production capacity of one one crore thirty sorry thirteen crore twenty lakh square metric metric ton per annum and display centre in six cities, मतलब छह सिटीज में इनके डिस्प्ले सेंटर है। टू मार्केटिंग ऑफिसेज हैं इनके इन दिल्ली एंड मोरबी, मोरबी और दिल्ली में इनके मार्केटिंग ऑफिसेज भी है। इसके अलावा इनकी कुछ कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की बात करें तो देखिए यहाँ पर जैसे कि हम देख लिया कि छह डिफरेंट डिफरेंट साइज के यहाँ पर ये vitrified tiles hundred plus thousand plus tiles बनाते हुए नजर आते हैं डिजाइन की। और लार्ज डीलर नेटवर्क है इनका with two thousand plus registered registered dealer, strong pan India presence, मतलब पूरे इंडिया में यहाँ पर सत्ताईस स्टेट में ये प्रेजेंट है। International presence with export to thirteen plus countries across the globe. अगर बात करें यहाँ पर थर्टीन प्लस कंट्री में यहाँ पर और यहाँ पर प्रेजेंस रखता है। One of the largest manufacture plant of glaze vitrified tiles in India, मतलब इंडिया का यहाँ पर लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स है यहाँ पर अगर बात करें ग्लेज वेट्रीफाइड टाइल्स का। इसके अलावा यहाँ पर इनके प्रमोटर्स की बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मिस्टर पटेल ही यहाँ पर इनके प्रमोटर्स नजर आते हैं। इनके बारे में भी आप जान सकते हैं इनकी वेबसाइट पे जाके। एज वेल एज यहाँ पर इनकी फाइनेंशियल्स देखे तो देखिए एसेट तो नहीं देखेंगे बट बात करेंगे रेवेन्यू और यहाँ पर पैट की, तो इन इन मिलियंस में यहाँ पर रिजल्ट है नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन में। तो यहाँ पर देखिए चौबीस सौ चालीस मिलियन रुपीज का रेवेन्यू हुआ था, फिर चौबीस सौ उनतालीस हुआ, थोड़ा सा कम होता हुआ दिखाई दिया है, फ्लैट कह सकते हो। बात करें यहाँ पर इस साल की दो हजार इक्कीस की, तो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है पच्चीस सौ अट्ठानवे मिलियन रुपीज। और पैट की बात करें तो 89 करोड़, फिर वन वन ट्वेल्व करोड़ और बात सॉरी वन ट्वेल्व करोड़ इस, और फिर बात करें one fifty two crore sorry one fifty two million से रुपीज की बात हो रही है। तो यहाँ पर पैट इनका इंक्रीजिंग मैनर में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, ये अच्छी खासी बात है। और बात करें टू मेक इनका यहाँ पर आईपीओ लाने का मकसद क्या है, तो मकसद की अगर बात करें तो मीट जनरल कॉर्पोरेट पर्पस, जो कि हमेशा हर कोई कंपनी कहती है, to meet working capital requirement, ये भी हर कोई कंपनी कहती है। और बात करें टू मेक रीपेमेंट और प्रीपे ऑफ सिक्योर बोरिंग, इनके पास कर्ज होगा वो भी इनको चुकाना होगा। अब बात कर लेते हैं कुछ इसकी डिटेल्स की। तो यहाँ पर देखिए चार तारीख को फोर्थ ऑफ अगस्त को ये आईपीओ यहाँ पर मार्केट में आता हुआ दिखाई देगा, मतलब फोर्थ ऑफ अगस्त क्या है, वेडनेसडे। आईपीओ क्लोज डेट की बात करें छह तारीख को यहाँ पर क्लोज हो जाएगा, मतलब कब, यहाँ पर फ्राइडे को ये क्लोज हो जाएगा। इशू टाइप की बात करें बुक बिल्डिंग, बुक बिल्डिंग का मतलब क्या होता है कि दो price दे रखे होते हैं, एक सौ अठारह एक सौ बीस जैसे यहाँ दे रखे हैं, तो ये बुक बिल्डिंग होती है। तो अगर बात करें एक सौ बीस पे ही आपको कट ऑफ price पे लगाना है। फेस ऑफ वैल्यू की बात करें तो दस का यहाँ पर फेस वैल्यू है। इसके अलावा मार्केट लॉट की बात करें तो 125 शेयर्स का यहाँ पर मार्केट लॉट है, मतलब आपको मिनिमम एक लॉट लेना पड़ेगा और एक लॉट में कितनी क्वांटिटी होगी 125 करोड़ की। और यहाँ पर अगर बात करें लिस्टिंग किस पे होगी, बीएसई एनएसई दोनों पे होगी। और इश्यू साइज की बात करें तो देखिए लगभग one crore thirty thirty four lakh twenty four thousand यहाँ पर यहाँ पर ये शेयर्स आते हुए दिखाई देंगे, मतलब एक सौ इकसठ करोड़ रुपए की ये कंपनी होगी। फ्रेश इशू की बात करें तो फ्रेश इशू इसमें कितना होगा, एक सौ चौंतीस करोड़ का फ्रेश इशू होगा। बाकी जो रिमेनिंग होगा 165 माइनस one thirty four is equal to twenty six point eight six crore, जो कि इनका ओएफएस होगा। ओएफएस का मतलब क्या है, ऑफर फॉर सेल, मतलब प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे और ये 26 करोड़ रुपए उनकी जेब में जाएगा। अब बात करें यहाँ पर एम्प्लॉइज डिस्काउंट, तो एम्प्लॉइज के लिए यहाँ पर बारह रुपए का डिस्काउंट भी है, तो इस चीज को भी देखिएगा, जो इनके एम्प्लॉइज होगा उन्हें बारह रुपए का डिस्काउंट मिलेगा। यहाँ पर बात करें और भी कुछ चीज़ों की, तो मिनिमम आपको एक लॉट लेना है, मैक्सिमम आप कितने लॉट ले सकते हैं, थर्टीन लॉट ले सकते हैं। ये रिटेल इन्वेस्टर्स की बात हो रही है। इसके अलावा आई थिंक यहाँ पर टेन परसेंट ही रखा गया है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए। और अगर हम यहाँ पर देखें तो थर्टीन लॉट कितने के आएंगे, one lakh ninety five thousand rupees के यहाँ पर आते हुए दिखाई देंगे। तो ये होगी सारी बात। बात करें यहाँ पर अभी इनकी होल्डिंग कितनी है प्रमोटर्स की, तो अभी fifty six point zero nine percent है, बट एक बार ये अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे जब आईपीओ आ जाएगा तो इनकी फोर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट है, मतलब यहाँ पर प्रमोटर्स निकलने की कोशिश कर रहे हैं, इस चीज को भी आपको देखना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं gmp की, तो यहाँ पर अगर हम जाते हैं तो देखिए इसका जो अभी रिसेंटली आज की date में दो अगस्त को यहाँ पर जो gmp चल रहा है वो चल रहा है फिफ्टीन रुपीज का, फिफ्टीन रुपीज के आसपास का gmp चल रहा है और price कितना है एक सौ बीस, एक सौ बीस प्लस में फिफ्टीन अगर हम बात करें वन थर्टी फाइव के आसपास यहाँ पर लिस्ट हो सकता है ये शेयर। बट हमें आ, बात करें कितना, मतलब ज़्यादा भी यहाँ पर gmp नहीं है, टेन परसेंट के आसपास ही है। तो अभी हमें लगाने के बारे में नहीं सोचना, लगाने के बारे में हमें कब सोचना, जब इसका सेकंड डे या थर्ड डे आएगा, मतलब फिफ्थ ऑफ अगस्त या सिक्स्थ ऑफ अगस्त को हमें पता चल जाएगी कि how bullish the H N I is, how bullish the non retailer is, और जो क्यू आई बी होते हैं वो कितने यहाँ पर बुलिश है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। और कल जब एंकर इन्वेस्टर की बिडिंग होगी तो वो कितने यहाँ पर बिड कर रहे हैं, वो सब चीज पैरामीटर देख के हमें एनालाइज करना होगा कि हमें यहाँ पर इन्वेस्ट करना है कि नहीं। देखिए ये शेयर तो भागेंगे जब ये आईपीओ आएगा तो इस आईपीओ आने का मतलब ये टाइल से रिलेटेड आईपीओ है, जब ये आईपीओ आएगा तो इसका एक कंपनी है जो इसका फायदा उठाती हुई दिखाई देगी, जिसके रिलेटेड हमने बहुत पहले ही वीडियो बनाया था और आज के दिन पांच परसेंट ही भाग गया। देखिए एशियन ग्रेनाइटो। अगर बात करें यहाँ पर एक्सारो एक्सारो टाइल्स की, तो ये थर्टी के पीई पे आ रहा है और यहाँ पर ये टेन के पीई पे मिल रहा है। इसका हमारे पास चार्ट पैटर्न भी है, इससे हमने डिटेल एनालिसिस भी किया है। इसके जो रिजल्ट है वो अच्छे खासे है, बुक वैल्यू के आसपास ये शेयर चल रहा है और ये लीडिंग है और हाईएस्ट एवर रिटर्न्स रिजल्ट पेश करते हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर इससे रिलेटेड बात करें, देखिए कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस हमें दिखाई दे रही है। तो लॉन्ग टर्म के व्यू से बात करें तो लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के व्यू से केवल एशियन ग्रेनाइटो में पैसे लगाने हैं। एक्सारो टाइल्स आपको शायद आने के बाद भी पैसा भागता हुआ दिखाई दे सकता है। तो आ, हमें एक वीडियो आने वाली है आज के दिन में आएगी वरना कल के दिन में आएगी कि आईपीओ आने के बाद कैसे पैसे कमाए जाए। तो आईपीओ आने के बाद जिस तरीके से मतलब आपके पैसे डबल होते हुए नजर आएंगे, एक ऐसी मैंने आ, काफी टाइम से रिसर्च कर रहा हूँ, तो उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे और देखेंगे उस वीडियो में, तो उसके लिए बने रहिएगा। बाकी यहाँ पर अभी तक इतना ही कुछ आईपीओ से रिलेटेड है। आगे जो भी अपडेट अपडेशन होगा जब दूसरे आईपीओ से रिलेटेड बातें करेंगे तो उसमें हम एक एक करके और भी दूसरे gmp से रिलेटेड और बाकी सब चीजों से रिलेटेड बातें कर लेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। So thank you so much, God bless.